बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं Dining Hour. जी हाँ, लीची का सीज़न आ गया है, बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार। इससे हम रिफ़्रेशिंग सी रेसिपी बनाते हैं। चलें जी, बनाना शुरू करते हैं। अगर मेरी वीडियोस अच्छी लगी तो लाल Subscribe को क्लिक कर दें, साथ में ये जो बेल का आइकॉन है इसको क्लिक कर दें। इसको क्लिक करने से आपको मेरी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले फ्री में मिलेगा। इसे छीलने के लिए थोड़ी सी छुरी की हेल्प लेंगे। उसके बाद आसानी से आप हाथों से भी इसे छील सकते हैं। देखें कितनी ज़बरदस्त अंदर से ट्रांसपेरेंट है। ये बहुत आसानी से छीली जा सकती है। ये देखें जी, हल्का सा सा से कट लगाएंगे। इसके अंदर काफ़ी बड़ी इसकी गुठली होती है, इसे निकाल लेंगे। जैसे लुकाट की गुठली होती है ना, बिल्कुल वैसे ये लग रही है। लीची को छिलका उतारने से पहले भी अच्छी तरह से धो लिया था। एक दफ़ा फिर से इसमें पानी में डिप कर लेंगे और एक बाउल में रखते जाएंगे। एक बार फिर से पानी में डिप करने की वजह से इसके ऊपर छिलके के जो काले काले ज़रे लग जाते हैं वो उतर जाएंगे। बिल्कुल साफ़ सुथरी लीची हमें मिल जाएगी। लीची का सीज़न बहुत ही कम टाइम के लिए आता है। जब भी आएँ तो अल्लाह की नेमतों से ज़रूर फ़ायदा उठाएं। जी, इस तरह से बड़े साइज़ की लीची के तेरह दाने हमने छील लिए हैं जी। और देखिए लीची की गुठलियाँ कितनी खूबसूरत हैं। मेरा जो सर्विंग ग्लास है वो तकरीबन 500 ml का है। सो मैं इसमें 500 ml पानी शामिल कर रही हूँ जी। और खूबसूरत सी लीची को इसमें शामिल कर देंगे। लीची वैसे तो बहुत मीठी होती है, लेकिन क्योंकि हमने पानी भी शामिल किया है, दो ग्लास के हिसाब से दो खाने वाले चम्मच इसमें चीनी चली जाएगी जी। और कुछ आइस क्यूब्स भी इसमें चले जाएंगे जी। इसे हाई स्पीड पे ब्लेंड कर लेंगे। रिफ्रेशिंग से जूस को इसमें डाल लेते हैं। आप चाहें तो इसके ऊपर थोड़ा सा पानी फिल कर लें जी। और सेकंड ऑप्शन कि आप इसमें अपनी पसंद का कोई भी सॉफ्ट ड्रिंक शामिल कर दें। आयरन और विटामिन सी से भरपूर ये जूस आपने ज़रूर ट्राई करना है। लीची में ढेर सारी विटामिन सी होती है जो जिल्द को बहुत ही glowing बनाती है। और गर्मियों में अगर आप इसका इस्तेमाल करेंगे तो मौसमी असरात से तपिश से आपकी स्किन जो झुलस जाती है वो दोबारा से रिफ़्रेश हो जाएगी जी। इसमें मुनासिब सा मीठा है। अगर आप तेज़ मीठा पसंद करते हैं तो तीन टेबलस्पून भी आप इसमें चीनी शामिल कर सकते हैं।
जी जनाब, अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन प्रेस करना बहुत ही ज़रूरी है, वरना मेरे यहाँ नई अपलोड होने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको नहीं मिल पाएगा। जी, और अगर रेसिपी पसंद आए तो लाइक तो बनता है, इसके साथ ही दुआओं में याद रखिएगा। इजाज़त चाहती हूँ, इंशाल्लाह अच्छी सी मज़ेदार सी रेसिपी के साथ फिर मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।